Hello students, welcome to ICSE 10th। So आज हम देखेंगे कि तुम लोग कैसे अपना history civics का जो सब्जेक्ट है class 10th का, उसमें अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। ठीक है, तुम्हारी क्या सब्जेक्ट के लिए अप्रोच होनी चाहिए और तुम्हें उसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, history बहुत, history थोड़ी टफ होती है और वो हर सब, हर बच्चा रट नहीं पाता, तो इसलिए उसमें तुम्हें कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है और तुम्हें अगर वो कर लोगे तो तुम्हारा पेपर जो है वो बहुत अच्छा जाएगा। ठीक है, कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए वो। पहला है तुम्हारा, चलो देखते हैं पहली कौन सी चीज़ है। पहला है ऑब्जेक्टिव्स एंड कॉजेज़। ठीक है, तो तुम्हारी बुक में हर चैप्टर में ऑब्जेक्टिव्स भी दिए हैं और कॉजेज़ भी दिए हैं। तो वो जो ऑब्जेक्टिव्स और कॉजेज़ के जो पॉइंट्स दिए हैं वो तुम लोग को अच्छे से मेमोराइज़ करने हैं। ठीक है, पूरा चैप्टर रटने से अच्छा है तुम उसमें ऑब्जेक्टिव्स और कॉजेज़ उन्हें अच्छे से करो, क्योंकि ये क्वेश्चंस में आते ही आते हैं तुम्हारे बोर्ड्स में, तुम्हारे बहुत इंपॉर्टेंट है और ऑब्जेक्टिव्स और कॉजेज़ आते हैं तुम्हारे। ठीक है, नेक्स्ट जो चीज़ तुम्हारी आती है वो मेमोराइज डेट ईयर। ठीक है, मेमोराइज और डेट, मेमोर जो तुम्हारी डेट और ईयर है उसको तुम्हें अच्छे से मेमोराइज करना है। ठीक है, अब जैसे ये जो मैंने तुम्हें बताया था उसमें ऑब्जेक्टिव्स, ऑब्जेक्टिव्स कैसे हो सकते हैं, जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस के है ना, आईएनसी, इसके आ सकते हैं, और जितनी भी तुम्हारे दिए हैं और भी वो भी आ सकते हैं। और कॉजेज़ जैसे, अ, तुम्हारा सपोज कर लो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के तुमसे कॉजेज़ पूछ लिए, या सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के कॉजेज़ पूछ लिए, तो इस टाइप के तुम्हें ऑब्जेक्टिव्स एंड कॉजेज़ करने हैं। ठीक है, फिर जो नई चीज़ आती है वो तुम्हारी, अ, मेमोराइज डेट एंड ईयर। जो history में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बाकी दूसरी चीज़ है वो है डेट एंड ईयर। सपोज करो तुमसे पूछ लिया कि मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन की तुम्हें ईयर बताना है, ठीक है, मुस्लिम लीग की फॉर्मेशन का ईयर बताना है, तो तुम उसमें क्या लिखोगे, 1906। ठीक है, तो ऐसे ही मैं तुम्हें एक वीडियो बताऊंगी जिसमें तुम्हारे most important date and year लिखे होंगे। ठीक है, तो डेट एंड ईयर तुम्हें करने हैं और ऑब्जेक्टिव्स एंड कॉजेज तुम्हें अच्छे से पढ़ना है history civics में। फिर जो तुम्हारी नेक्स्ट चीज़ आती है वो है ऑल द मूवमेंट्स। तुम्हारे जो मूवमेंट्स जितने भी हैं, कौन से मूवमेंट्स तुम्हारे तुम्हारी बुक में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है, नॉन कॉपरेशन, और कौन सा है तुम्हारे बुक में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है, और तुम्हारे में क्विट इंडिया मूवमेंट है। तो ये सारे मूवमेंट में अच्छे से तैयार करने हैं, इनके कॉजेज, इनके ऑब्जेक्टिव्स। ठीक है, तो ये सारे मूवमेंट में अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट है तुम्हारी बुक में, तो ये सारे मूवमेंट में अच्छे से पढ़ने हैं, डेट एंड ईयर को अच्छे से लर्न करना है, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो तुम्हारा ऑब्जेक्टिव्स एंड कॉजेज। ठीक है, और देखते हैं और क्या तुम्हारे इंपॉर्टेंट है history में। नेक्स्ट आती है तुम्हारी name of governor generals and viceroys. ठीक है, गवर्नर जनरल्स और वाइसरॉयज जो हैं उनके नाम तुम्हें अच्छे से पढ़ने। जो तुम्हारा फर्स्ट चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर तुम्हारा कौन सा है, first war of independence. First chapter में सबसे ज़्यादा तुम्हारे गवर्नर जनरल्स और वाइसरॉयज के नेम दिए हैं, जिस, जैसे जो तुम्हारे डॉक्ट्राइन और लैप्स, जो तुम्हारी पॉलिसी है डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की, वो किसने स्टार्ट करी थी, वो किसने इंट्रोड्यूस करी थी? उसे इंट्रोड्यूस करा था लॉर्ड डलहाउजी ने। तो इस तरीके से history and civics से सबसे ज़्यादा हिस्ट्री में तुम्हारे इंपॉर्टेंट क्या है? गवर्नर जनरल्स एंड वाइसरॉयज जो तुम्हारे ये सबसे ज़्यादा जो है, ये तुम्हारे फ़र्स्ट चैप्टर में है फ़र्स्ट वॉर ऑफ़ इंडिपेंडेंस में। और भी चैप्टर्स में है तो तुम्हें गवर्नर जनरल्स और वाइस रॉयज के नेम अच्छे से पढ़ने हैं और इन्हें याद करना है। ये एम में भी आ सकता है और तुम्हारा वो जो सब्जेक्टिव पोर्शन होता है उसमें भी आ सकता है। ठीक है? नेक्स्ट जो चीज़ आती है तुम्हारी civics के लिए। civics में तुम्हें क्या क्या इंपॉर्टेंट है, तुम्हें civics में क्या क्या अच्छे से पढ़ना होगा, वो है तुम्हारी जितनी भी पावर्स दी हैं। ठीक है? लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव जुडिशरी मिलिट्री और भी जितनी पावर्स दी हैं, वो तुम्हें अच्छे से पढ़ना है। एटलीस्ट फोर पॉइंट्स सबके कर लेना, ठीक है? क्योंकि थ्री टू फोर मार्क्स के ही आते हैं, इससे ज़्यादा नहीं आते तो इसलिए एटलीस्ट फोर पॉइंट्स तुम्हें करने हैं सारी पावर्स के लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव जुडिशरी और ये जो तुम्हारे लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव जुडिशरी ये सब पावर्स जो दी हैं, वो सब तुम्हारे पहले जो यूनिट है यूनियन पार्लियामेंट वाला यूनियन पार्लियामेंट वाला, उसमें, और जो तुम्हारा नेक्स्ट यूनिट है यूनियन एग्जीक्यूटिव उसमें तुम्हारे ये सब पावर्स हैं। ठीक है? यूनियन एग्जीक्यूटिव में भी तुम्हारे दो चैप्टर्स आते हैं प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर तो इसलिए तुम्हें ये सारी पावर्स करनी है यूनियन पार्लियामेंट में और यूनियन एग्जीक्यूटिव में। ठीक है? ये तुम्हारे जो डिटेल्ड क्वेश्चंस होते हैं सेक्शन बी वाले, उनमें सब यही सब क्वेश्चंस आते हैं। लेजिस्लेटिव पावर्स पूछी जाती हैं और ये सब मूवमेंट्स के लिए और ये ऑब्जेक्टिव्स और कॉजेस पूछे जाते हैं। जो तुम्हारा सेक्शन बी होता है और उसमें जो सब्जेक्टिव पोर्शन आता है, उसमें ऑब्जेक्टिव्स एंड कॉजेस पूछे जाते हैं और क्या पूछा जाता है और तुम्हारे ये जितने पावर्स होते हैं, ये सब पूछे जाते हैं civics के पोर्शन में। ठीक है? ठीक है? अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है तुम्हारा civics में ही। Functions of speaker prime minister president and their qualifications speaker का फ़ंक्शन आ सकता है प्राइम मिनिस्टर के फ़ंक्शंस आ सकते हैं प्रेसिडेंट के फ़ंक्शंस आ सकते हैं, और किसका आ सकते हैं, और चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया के आ सकते हैं। इसी तरह जो भी तुम्हारी बुक में जिनके भी फ़ंक्शंस लिखे हैं, वो सब आ सकते हैं इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और एंड their qualifications qualifications जैसे इंडियन सिटीज़न ठीक है, और एज तो ये सब तुम्हारी क्या हो गई? क्वालिफिकेशंस तो सबकी तुम्हें क्वालिफिकेशंस लर्न करनी है और क्या लर्न करना है तुम्हें सबके फ़ंक्शंस लर्न करने हैं, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव हो, चाहे लेजिस्लेटिव हो तो ये सब तुम्हें अच्छे से पढ़ने हैं। Prime minister speaker president chief justice इन सब के तुम्हें अच्छे से पढ़ने हैं। एज हो गया तुम्हारा क्वालिफिकेशन में तो ये सब तो एटलीस्ट फोर क्वालिफिकेशंस पढ़ लेना, ठीक। फिर जो लास्ट चीज़ आती है तुम्हारी लास्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है practice previous year questions previous year questions को प्रैक्टिस करना मस्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इससे तुम्हें पता चलता है कि तुम्हारा बोर्ड है वो किस टाइप के क्वेश्चंस फ्रेम करता है और तुम्हें कैसे अपनी पढ़ाई करनी है। इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब तुम लगाओगे तभी तुम्हें तुम्हें अपने ऊपर कॉन्फिडेंस आएगा और तुम्हारी प्रैक्टिस अच्छी होगी। जब तुम्हारी प्रैक्टिस अच्छी होगी तब तुम्हें लगेगा कि हाँ तुम अच्छे स्कोर कर सकते हो अपने बोर्ड्स में, ठीक है।
आई होप कि तुम्हें समझ में आया होगा कि कैसे तुम्हें अपनी class 10th history को, history and civics को पढ़ा, पढ़ना है और कैसे उसमें एक एक चीज़ तुमको अच्छे से रीड करनी है, ठीक है। और भी तुम्हारे, और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आने वाले हैं क्लास 2024 बैच के लिए, इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि तुम्हें सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलते रहे। अभी के लिए बाय, थैंक यू।